Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा यहाँ पर 6th क्लास के हम वर्कशीट कर रहे हैं नंबर 11 Mathematics की। तो देखो यहाँ पर आपको कुछ उदाहरण दिए गए हैं 1 2 3 4 5 जो रोमन न्यूमरल्स से लिखे जाते हैं और कुछ नियम दिए गए हैं कि यदि किसी प्रतीक को दोहराया जाता है तो उसका मान उसमें जोड़ा जाता है। जैसे 10 के बाद 10, दो सेम चीज़ें लिख दें। किसी रोमन अंक के प्रतीक को अधिकतम 3 बार लिख सकते हैं और वी, एल और डी, डी, एल और वी इसको नहीं रिपीट कर सकते। यदि हम दाईं ओर कम मूल्य का प्रतीक रखते हैं यानी 5 के बाद 1 तो 5 1 तो ये ऐड हो जाता है, और अगर बाई ओर लगते हैं कम का तो माइनस हो जाता है, 5 माइनस 1 4। वी एल डी को कभी भी जमा और घटा नहीं किया जा सकता अगर वी लिख रखा हो हमने किसी के आगे या पीछे। अब आपको सवाल करने थे तो आओ देखते हैं भाई कि पहले तो आपको रोमन न्यूमेरिकल्स में बताना था कि भाई 84 अगर आपको लिखना हो तो आप कैसे लिखेंगे। तो देखो भाई हम 84 कैसे लिखेंगे बेटा, कोई बहुत मुश्किल बात तो नहीं है कि भाई इसको हम लिख देंगे 50 प्लस 20 प्लस 10 प्लस 4। 50 होता है एल, 20 हो 10 10 10, 20 को 3 बार 10 भी लिख सकते हैं, दो ट्वेंटी ट्वेंटी का वैसे भी एक्स एक्स हो जाएगा और इसका एक्स हो जाएगा और 4 हो जाएगा, तो ये तो इसकी वैल्यू हो गई। 175, 100 प्लस 50 प्लस 20 प्लस 5, तो 100 की वैल्यू आप जानते हो सी, 50 की वैल्यू जानते हो एक्स, 20 की एक्स एक्स और 5। 105 की 100 प्लस 5, तो ये तो आसान सा हो गया सी फाइव। 509 की अगर लिखोगे तो 500 प्लस 9, 500 होता है डी, तो ये हो गया 9, है ना। आप देखोगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा 500 इज़ डी। उसके बाद ये जो आपके सामने नंबर्स हैं अगर इनको लिखोगे तो एल क्या होता है, एल 50, ट्रिपल एक्स का मतलब तीन टेन, तो ये हो गया 80। एक्स सी, तो सी में से एक्स हो जाएगा माइनस क्योंकि सी 100 है और एक्स 10 है, लेफ्ट साइड लिखते हैं तो माइनस करना पड़ता है। सी एक्स एल 100 प्लस एक्स की वैल्यू तो जो होगी वो 10 होगी और एल की 50, तो 50 माइनस 10, तो 50 माइनस 10 तो कितना हो जाएगा 40, यानी कि 140। एक्स सी टू 100 माइनस 10, क्योंकि सी एक्स 100 है और एक्स 10 है, माइनस 10 और 5 एल डी तो है नहीं, जो करना नहीं है हमें करना होता है बाकी को तो उनको छोड़ के 2, तो ये हो जाएगा 92। So thank you so much for watching our video friends. Please subscribe to our channel and keep supporting us.